हेलो Civil Engineers, मेरा नाम है Shahzeb, I am professional estimation engineer और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। तो आज हम बात करने वाले हैं Staircase के Steel के बारे में कि Staircase में Steel बार्स किस तरीके से फिक्स करते हैं। बहुत सारे हमारे इंजीनियर्स कंफ्यूज रहते हैं कि कैसे Staircase में स्टील्स को लगाया जाता है, क्योंकि थोड़ा सा टिपिकल रहता है। तो आज मैं उस सबको आपको दिखाऊंगा कैसे यहाँ पर साइड पे Steel को लगाया जा रहा है, Steel बार्स को कैसे लगाया जा रहा है, लैंडिंग बीम किस तरीके से जाएगा, आपकी जो बेस स्लैब की बार्स हैं वो किस तरीके से आपके लैंडिंग में जाकर के लैंडिंग बीम में कैसे मर्ज करेंगे, आपकी स्लैब से डॉवल्स कैसे निकल रही हैं, कहाँ पर डबल आपका मैश होगा, कहाँ पर सिंगल मैश होगा। तो इन सब चीज़ के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जैसे कि ये आपकी यहाँ से स्लैब की बार्स आ रही हैं और इस तरीके से ये यहाँ पर आकर एंड कर दी, यहाँ पर आके इनकी बार्स को कट कर दिया गया है। तो ये आप देखेंगे यहाँ पर जैकल मार करके आपकी बार्स को इस तरीके से यहाँ पर बैंड कर दिया गया है। ये आपकी सारी लॉन्गिट्यूडनल बार्स यहाँ पर स्लैब की आ रही हैं, ये सारी बार्स आपकी स्लैब की यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये सारी बार्स को। तो ये आपकी सारी लॉन्गिट्यूडनल बार्स यहाँ पर लगा हुई हैं। और फिर हमने क्या किया है इसमें, हमने यहाँ पर इस तरीके से इस डायरेक्शन में जो आपकी ये बेस स्लैब है इसके डायरेक्शन में हमने ये बार्स को यहाँ पर लगा रखा है। तो ये एक आपका मैश बन गया। और जब कभी भी आप Staircase की बात करेंगे तो Staircase के केस में आप देखेंगे यहाँ पर कि आपका डबल मैश होता है, आपके जो भी एंड्स रहते हैं। तो ये आपका यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तो इस पॉइंट पर आपका डबल मैश रहेगा। देखिए एक आपका ये मैश है ऊपर, ये आपकी बार्स लग रही हैं, और इसके बाद आप नीचे देख पा रहे हैं यहाँ पर एक मैश आपका ये लग रहा है। तो कभी भी एंडिंग पॉइंट्स पर जहाँ से आपका Staircase स्टार्ट हो रहा है, जहाँ पर आपका एंड हो रहा है, वहां पर आप देख पाएंगे कि आपकी बेस स्लैब में डबल मैश लगा होता है। एक आपका मैश ये ऊपर वाला मैश है और एक आपका मैश यहाँ पर लग रखा है ये नीचे। फिर हम इसके बाद ऊपर जब बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इस पॉइंट पर, यहाँ पर देखिए आपके मिडिल पॉइंट पर ये आपकी बेस स्लैब है, जो आपकी इंक्लाइन डायरेक्शन में स्लैब होती है वो आपकी बेस स्लैब कहलाती है। तो यहाँ पर बेस स्लैब में आप देखेंगे कि ये आप यहाँ पर सिंगल मैश लग रखा है, ये आपका सिंगल मैश है। देखिए आपकी एक इस डायरेक्शन बार लग रही है, एक इस डायरेक्शन में बार लग रही है, यहाँ पर आपका सिंगल मैश शो कर रहा है, ठीक है। और ये आपकी पाइपिंग दे रखी है, ये आपकी इलेक्ट्रिकल वायरिंग आएगी इसमें से। आपका जो लैंडिंग है वो लैंडिंग पे आपकी जो भी लाइट्स वगैरह लगाई जाएंगी तो उसके लिए आपकी इलेक्ट्रिकल पाइपिंग यहाँ पर दे रखी है, इसके थ्रू आपकी वायरिंग आएगी इसमें। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जैसे कि ये आपका कवर ब्लॉक लगा रखा है, तो आपका स्लैब का यहाँ पर कवर प्रोवाइड किया जा रहा है। चलिए उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए वहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो आपका जहाँ से स्टार्ट हो रहा है Staircase वहाँ आपका डबल मैश है, जैसे कि मैंने आपको बताया अभी। इसके बाद जब मिड पॉइंट पर आएंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इजीली कि आपका सिंगल मैश हो जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर लोड भी कम है। जहाँ से आपका स्टार्ट होगा Staircase वहाँ आपका लोड ज़्यादा है, दैट्स वाई वहाँ पर आपका डबल मैश प्रोवाइड किया जा रहा है। मिडिल में आकर के लोड कम हो जाता है। और फिर जब हम हमारी बेस स्लैब यहाँ पर लैंडिंग पर आएगी, जब हमारा ये लैंडिंग लेवल स्टार्ट होगा, फिर आप यहाँ पर देख पाएंगे इजीली कि आपके यहाँ पर डबल मैश फिर से स्टार्ट हो रहा है। देखिए यहाँ पर ये आपका एक मैश ये है लैंडिंग लेवल पर और एक आपका मैश यहाँ पर नीचे लग रहा है, ठीक है। तो जब यहाँ से आपकी ये बार्स आ रही हैं इस तरीके से, तो ये बार्स आप यहाँ देखेंगे, ये सारी बार्स इस तरीके से आ रही हैं यहाँ पर और ये इस तरीके से एंड हो रही हैं यहाँ पर। ये देखिए सारी बार्स आपकी लॉन्गिट्यूडनल यहाँ पर आकर एंड हो जाएंगी। ये सारी बार यहाँ पर एंड हो रही है, सारी जगह आप देख पाएंगे ये सारी बार आपकी स्लैब की एंड हो जा रही है यहाँ पर। और फिर उसके बाद आप देखेंगे यहाँ जो आपका लैंडिंग में जो डबल मैश है, तो बॉटम वाला जो मैश है, बॉटम वाले मैश की जो बार्स हैं वो इस तरीके से जा रही है यहाँ पर और ये यहाँ पर आकर एंड हो जाएंगी ये सारी बार्स। तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इजीली। देखिए यहाँ पर आप देखने की कोशिश कीजिए, यहाँ इस पॉइंट से हम बार को बेंड नहीं कर रहे हैं, इस पॉइंट से हम बार को बेंड नहीं करेंगे, हम इसको आगे लेकर के जा रहे हैं और फिर हम यहाँ से इसको बेंड कर रहे हैं। इस पॉइंट से हम इसको बेंड कर रहे हैं, ना कि इस पॉइंट से। तो ये सारी आपकी इस तरीके से जाके वहां पर एंड हो जाएंगी। तो हमने फिर क्या किया, इस पॉइंट पर भी हमारी डबल मैश आ गया, यहाँ पर हमारा डबल मैश प्रोवाइड किया जा रहा है। अब यहाँ पर हम देखेंगे जब हम ये लैंडिंग की बात करते हैं तो ये जो आपका Staircase है ये पूरा आपका यू शेप में और यहाँ पर आपकी दो लैंडिंग प्रोवाइड की गई है। तो यहाँ पर लैंडिंग पे आप देखेंगे ये आपका जो डबल मैश है इसके बीच के डिस्टेंस को मेंटेन करने के लिए आपकी चेयर बार्स यहाँ पर प्रोवाइड की जा रही है। तो दोनों मैश के बीच का डिस्टेंस बना रहा है, तो इसलिए यहाँ पर चेयर्स को प्रोवाइड किया जा रहा है। चलिए उसके बाद मैं आगे आपको दिखाता हूँ लैंडिंग बीम। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आपकी सारी बार्स इस तरीके से आ रही हैं और यहाँ पर ये बार्स इस तरीके से ये बीम में जा रही हैं। ये देखिए सारी आपकी बार्स ये इस तरीके से बेंड होकर के बीम की डेप्थ में जा रही है। तो ये जो आपकी बीम, ये आपका जो बीम है, ये आपकी जो बार्स लगी हुई है बीम की, ये आपका लैंडिंग बीम है, ये पूरा आपका लैंडिंग बीम है, ठीक है। और ये यहाँ पर इस तरीके से फिर ये इंक्लाइन डायरेक्शन में जा रहा है, ये ऊपर को इस तरीके से यहाँ पर ये कॉलम में आके मर्ज हो जा रहा है ये आपका लैंडिंग बीम। तो ये सारी आप देखिए ये आपकी ये वाली बार्स भी इस तरीके से जाके यहाँ पर एंड हो रही है। तो आपकी जो वेस्ट स्लैब की बार्स हैं वो सारी स्ट्रेट ही एंड होंगी इस बीम में, ये सारे आप देखिए स्ट्रेट एंड होंगी। लेकिन यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर ये आपकी जो लैंडिंग की जो बार्स हैं वो आपकी बीम की डेप्थ में जाएंगी, सारी बार्स आपकी बीम की डेप्थ में जाएंगी और वेस्ट स्लैब वाली स्ट्रेट एंड होंगी। तो ये सारी जगह आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और ये आपका जो बीम है, ये आपका बीम इस तरीके से कॉलम में जाके यहाँ पर ये आपकी कॉलम सारी बीम की बार्स कॉलम में जाके मर्ज हो रही है। ये देखिए आप वहाँ पर लास्ट में आप उस पॉइंट पर देख पाएंगे ये आपकी जो बीम की बार्स हैं वो कॉलम में जाकर के मर्ज हो रही हैं। और इस कॉलम को हमने वहाँ नीचे लेवल तक कास्ट कर रखा है। जब हम अब जिस इस Staircase की जब कास्टिंग करेंगे तो इस जंक्शन को हम पूरा एक साथ कास्ट करेंगे।
ये आपका बीम हो गया, आपकी ये स्लैब हो गई और ये आपका कॉलम का लेवल हो गया। तो इस जंक्शन को हम एक साथ कास्ट करेंगे, जंक्शन हमेशा एक साथ कास्ट किए जाते हैं। तो अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं वहां से आपका Staircase स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, वहां से स्टार्ट होता हुआ आ रहा है। फिर आप यहाँ पर आकर देखेंगे आपकी ये लैंडिंग प्रोवाइड की गई है, ठीक है, और फिर ये लैंडिंग के बाद फिर आपकी एक बेस स्लैब इस तरीके से यहाँ पर स्टार्ट हो रही है, ये ये आपकी बेस स्लैब स्टार्ट हो रही है और फिर आपकी एक लैंडिंग प्रोवाइड की जा रही है। तो यहाँ पर आपको दो लैंडिंग प्रोवाइड की जा रही है इस Staircase में, और फिर यहाँ से ये टर्न मार करके आपकी जो स्लैब है वहां पर जाके ये रेस्ट करेगी आपकी बेस स्लैब। तो ये यू शेप में डबल लैंडिंग प्रोवाइड की जा रही है। तो डबल लैंडिंग का पर्पस क्या है, ये आपकी जो बिल्डिंग है वो हॉस्पिटल की बिल्डिंग है, तो यहाँ पर आपके जो पेशेंट आएंगे उनको ज़्यादा दिक्कत ना हो आपका एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर जाने में, तो इसलिए लैंडिंग जो है वो आपका रेस्टिंग का काम करती है। दैट्स वाई हम यहाँ पर डबल लैंडिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। हॉस्पिटल की बिल्डिंग से मोस्टली आप देखेंगे कि डबल लैंडिंग्स प्रोवाइड की जाती है। तो आप यहाँ पर देखेंगे फिर से यहाँ पर आपकी जब ये दूसरी बेस स्लैब स्टार्ट होगी तो इस दूसरी बेस स्लैब पे आप देखेंगे इस पॉइंट पर फिर से हमने क्या किया है, डबल यहाँ पर बार्स हम यूज कर रहे हैं। देखिए ये आपकी बार्स जो है यहाँ पर इस तरीके से आके एंड हो रही है। फिर ये आपका सिंगल मैच जा रहा है यहाँ पर, और फिर ये अभी जो है इसका काम अभी सारी बार्स वहाँ पर फिक्स नहीं की गई है, अभी लैंडिंग की बार्स रह गई है, अभी वहाँ पर फॉर्म वर्क भी नहीं लगाया गया है ऊपर के लिए। तो ये फिर से यहाँ पर आपकी जो बार्स हैं यहाँ पर बेंड कर दी जाएंगी लैंडिंग में, फिर आपका लैंडिंग की बार्स लगाई जाएंगी और फिर वहां से आपकी दूसरी बेस स्लैब की बार्स जो जाए हैं वो जाके उस बीम में, जो आप वहां पर बीम देख पा रहे हैं उस बीम में जाकर के आपकी एनकरेज होंगी। इस बेस स्लैब की जो अभी बेस स्लैब यहाँ पर लगी नहीं है, इस तरीके से बेस स्लैब की बार्स लगेंगी, वो उस बीम में, फ्लोर बीम में जाकर के एनकरेज कर दी जाएंगी। और ये आपका यहाँ पर आपने देखा ये जो आपका बीम है इस तरीके से इंक्लाइन डायरेक्शन में आ रहा है और ये यहाँ पर आकर के एंड हो जा रहा है। लेकिन फिर आप इस पॉइंट पर देखेंगे यहाँ पर ये आपकी जो ये आपका दूसरा बीम है, यहाँ पर इस वाली लैंडिंग पर ये छोटा सा बीम प्रोवाइड किया जा रहा है इस कॉलम से उस कॉलम तक। तो ये आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये आपके बीम की बाहर इस तरीके से इसमें कॉलम में एनकरेज हो रही है। ये हमने यहाँ पर बेंड कर रखा है, नीचे से जो बाहर आ रही है वो इस तरीके से हमने बेंड कर रखी है यहाँ पर, तो आप इसलिए इसको देख पाएंगे। तो ये एक छोटा सा लैंडिंग बीम यहाँ पर प्रोवाइड किया जा रहा है इस कॉलम से इस कॉलम तक, तो ये इस वाली लैंडिंग को यहाँ पर सपोर्ट करेगा ये। और जो इसकी जो इसकी जो बार्स आएंगी वो सारी इस बीम में एनकरेज होंगी जा करके। तो आज आपने देखा, हमने यहाँ पर Staircase को डिस्कस किया, आपने देखा कि किस तरीके से यहाँ पर आपकी बार्स लग रही हैं, आपकी वेस्ट स्लैब की बार्स कैसे लग रही हैं, आपकी लैंडिंग की बार्स कैसे लग रही हैं, और ये सभी बार्स किस तरीके से आपके लैंडिंग बीम में जा करके एनकरेज कर रही हैं। तो ये सारा मैंने आपको बताया। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको इससे कुछ जानकारी मिली होगी। तो ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए हमारे साथ, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू.